Hello friends, welcome back to my channel. यहाँ हम मलाई से घी तक का सफ़र तय करेंगे। तो आज सबसे ईजीएस्ट वे बताती हूँ मलाई को निकालने का, ghee nikalne ka. तो ये मेरी करीब दस दिन से पंद्रह दिन के बीच की मलाई है, इतना है। और मैं इससे आज घी निकालने बताऊंगी आपको। और ठंडी हो या गर्मी, आप इस प्रोसेस से एकदम आराम से निकाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने हाफ मलाई ली है और हाफ वाटर लेंगे, नॉर्मल टैप वाटर लेंगे, आधा आधा ही लेना है बराबर से। और ये इस और जो पानी आप एक बार डालेंगे उसी से आगे की भी मलाइयाँ इससे मथ जाती हैं। तो मैंने आधा वाटर डाल दिया है। अब इसको मिक्सी में चलाएंगे हम, ऐसे रुक रुक के थोड़ा थोड़ा चलाना है, एक बार में मिक्सी बहुत देर तक नहीं चलानी है। ये देखिए, और मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले ये ऐसे फिट के तैयार हो जाएगी और एक बार और चलाएंगे तो ये ऐसे पूरा मक्खन और पानी अलग हो जाएगा। ये देखिए, और हम इसको धीरे धीरे ऊपर ऐसे इकट्ठा करके गोला बांध के इसका सारा पानी निचोड़ेंगे। ये देखिए, इसका सारा पानी, जितने अच्छे से हम इसका पानी निकालेंगे तो जो वेस्ट मटेरियल बचता है लास्ट का ना, जो खुरचन जिसे बोलते हैं, वो बहुत ही कम निकलेगा। ऐसे दबा दबा के हम, और घी जो है वो लंबे समय तक आप इसको अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं, इसमें बिल्कुल भी महक नहीं आती है। ये देखिए, मैं सारा पानी अच्छे से निकाल रही हूँ और ये ऐसे गोला जैसे बन जाता है। ऐसे करके मैं अपने सारी मलाई को फेंट के निकाल लूँगी एकदम आराम से, धीरे धीरे। और इसको एक बार अच्छे से पानी से एक बार और वॉश कर लेंगे, जो भी इसमें बचा हुआ दूध है वो भी आराम से एकदम निकल जाएगा, तो मलाई और भी अच्छी निकलेगी। ये देखिए कितना बड़ा गोला बन गया है एकदम आराम से। और ऐसे ही प्रोसेस से मैं सारा अपना निकाल लूँगी। ये देखिए, इतनी इसमें से मक्खन ये इतना निकला है। और मैं गैस पे धीमे धीमे आंच पे इसको पकाऊंगी और जो दूध जैसा पानी, जो भी मटेरियल बोलिए, उसका मैं पनीर बना लूँगी। और ये धीरे धीरे चलाऊंगी। देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी में ये आएगा, ये ऐसे हो जाएगा। और धीरे धीरे चलाते हुए वेस्ट मटेरियल और घी एकदम अलग अलग होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए, आपको दिख रहा है ना, इसमें खुरचन एकदम भी जरा सा एकदम कम है। इस इतनी मलाई से करीब सात सौ, साढ़े सात सौ या आठ सौ एम एल घी मेरा निकल जाता है। अब मैं छान के आपको दिखाती हूँ मेरा कितना कम वेस्ट मटेरियल निकलेगा। खुरचन बोलते हैं इसे, खुरचन इसमें बहुत लोग इसका प्रयोग भी कर लेते हैं।